मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता मेरे दोस्त, हौसलों से उड़ान होती है। हेलो दोस्तों, आप जैसे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस बात से चिंतित है कि सर अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है या फिर कुछ पढ़ा है तो बिल्कुल याद ही नहीं आ रहा है। Twenty to thirty percent syllabus पढ़ा है और बहुत ही कम समय हमारे पास एग्ज़ाम सर पे है, कैसे हम लोग सर पढ़ाई करें? दोस्तों, हमारी लाइफ में भी ऐसी सिचुएशन बहुत बार आई होगी कि हमें कोई टास्क बहुत ही हार्ड लगता है, मुश्किल लगता है कि शायद ये मुझसे बिल्कुल होने वाला नहीं है। स्टिल स्टिल हमने वो करके दिखाया है। Yes we have done it. So बस यही चीज़ को आज आपको याद करना है कि अगर मैं उस समय वो चीज़ कर सकता था तो आज कम समय में सिलेबस क्यों कंप्लीट नहीं कर सकता, क्यों मैं अच्छा रिजल्ट नहीं ला सकता, क्यों मैं एग्ज़ाम में पास नहीं हो सकता। यही कॉन्फिडेंस, यही एटीट्यूड के साथ आज आपको पढ़ाई करनी है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग गाइस, अब आपके पास इतना तो समय नहीं है कि आप लोग सारी बुक्स को रटो, सारी बुक्स को one by one line by line पढ़ने जाओ, इतना टाइम आपके पास बिल्कुल भी नहीं है। तो आपको कोई भी टॉपिक हो, कोई भी यहाँ पे आप सब्जेक्ट ले लो या फिर कोई भी चैप्टर ले लो, उसको सबसे पहले उस चैप्टर को आपको समझना पड़ेगा, उसका बेसिक अंडरस्टैंडिंग लेना पड़ेगा कि चैप्टर क्या कहना चाहता है। सो गाइस, एक तरीका इसका ये है कि आप लोग ग्रुप डिस्कशन कर सकते हो, but due to Covid it is not at all possible. Second way out ये है कि आप उस चैप्टर को किसी भी तरीके से समझ लो, उसका बेसिक आइडिया ले लो, वन आवर का कोई क्लास देख लो, वीडियो क्लास देख लो। सो गाइस, इसीलिए आप लोग अनअकैडमी आपके लिए 15 डेज़ का फ्री प्लस प्लेटफॉर्म का प्लान लेके आया है, यानी कि 15 दिन आप अनअकैडमी प्लस पे बिल्कुल फ्री में पढ़ाई कर सकते हो। सिंपली आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद अपने आप को रजिस्टर करना है और उनके free platform ask a doubt पे 10 डाउट पूछने हैं। 10 डाउट पूछने पर आपको 15 दिन का प्लस प्लान मिलेगा, जहां पे आप लोग सारे crash courses, revision batch, PDF files, सारी चीज़ों का अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा। ये सिर्फ क्लास 10 और क्लास 12 के स्टूडेंट्स के लिए है, 31 March तक है। सो इसका बेनिफिट आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, उससे ले सकते हो। आपको फ्री एक्सेस कोड डालना होगा, आप लोग पुट कर सकते हो YSM10। सो गाइस, जैसे ही आप ये सारे वीडियोस देखोगे, कोई भी वीडियोस देखोगे जहां से आपको चैप्टर के बारे में अंडरस्टैंडिंग डेवलप होता है, उसके बाद आपको सेकंड स्टेप क्या करना है, यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट है C B S E exam material C B S E की, वहाँ से आप लोग प्रीवियस पेपर्स डाउनलोड कर दो। जो भी जो जैसे कि आपने इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर 1 पढ़ा है, तो उसके बाद उस पेपर में देखो कि कैसे क्वेश्चंस पूछे गए, या फिर पूरा इकोनॉमिक्स के रिवीजन क्लासेस देख लो। उसके बाद यहाँ पे पेपर्स चेक करो कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। So you will get to know कि किस टाइप के Board Exam में क्वेश्चंस आते हैं। सो, यहाँ पे साथ साथ आपका रिवीजन भी हो जाएगा। सो गाइस, जब आप वीडियो क्लासेस देखते हो और प्लस पेपर्स देखते हो, तब आप धीरे धीरे खुद एनालिसिस करना स्टार्ट करोगे कि कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। अगर आप एक सब्जेक्ट इस तरीके से कंप्लीट करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस डेफिनेटली बूस्ट होगा। और गाइस, अब आपके पास टाइम नहीं है, बिल्कुल भी समय नहीं है।
आपको टाइम का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करना है, क्योंकि समय के पास भी इतना समय नहीं है कि वो आपको दोबारा समय देगा। ये टाइम चला गया तो समझ लो आपके एक एक सब्जेक्ट निकल रहे। सो टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है, ज़ीरो से स्टार्ट कर देना है, ठीक है। पहले अंडरस्टैंडिंग लो और उसके साथ साथ क्वेश्चंस देखते जाओ। Students, wish you all the very best. आपको कोई भी डाउट आता है, Telegram your success mate on YouTube पे आप लोग मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो any time. Thank you so much. जय हिंद, all the best, take care.